राधे कृष्णा, मेरा नाम है Dr. Prateek chauhan। तो यहाँ पर ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन लोगों की पिगमेंटेशन किसी भी तरह से ठीक नहीं हो रही है। तो मैं काफ़ी दिन से इस चीज़ को देख रहा था कि जैसे ही जुलाई, अगस्त, सितंबर का महीना आया तो उसमें ऑटोमेटिकली कई लोगों ने कंप्लेन की कि हाँ पहले ठीक हो रहा था, अभी क्या हो गया अचानक से, कि रुक क्यों गया या फिर स्किन डल क्यों हो रही है। ये आप में से कई लोगों के साथ में हुआ होगा। वीडियोस के नीचे भी और इंस्टाग्राम पे भी कई लोगों ने कमेंट किए, कई लोगों ने पर्सनल मैसेज किए और पूछा कि हम ये डाइट फॉलो कर रहे हैं, अभी तक तो सब कुछ अच्छा चल रहा था, फिर अचानक से स्किन ब्लैक क्यों होनी शुरू हो गई या फिर क्यों रुक गया है। देखिए, इसके पीछे एक बहुत ही ठोस कारण है, इसका मैं कारण मैं आपको भी बताऊंगा। तो लोग इस तरह से पूछते हैं, अच्छा ऐसा नहीं कि सभी के साथ में ऐसा हुआ होगा, कुछ हैं बहुत ओवर सेंसिटिव लोग, तो उनके साथ में ऐसा हुआ है। तो अभी मैं बताऊंगा कि वो कौन लोग हैं, किन के साथ में ऐसा हुआ है। अगर आपके साथ में भी ऐसा हुआ है कि जुलाई, अगस्त, सितंबर में ये स्किन आपकी डल हो गई है, ख़राब हो गई है, पहले से काला हो गया, या फिर जिनका पिगमेंटेशन चला गया था या जिनका बस जाने वाला था उनका दोबारा से उनको लग रहा है कि ये फिर से ब्लैक हो रहा है, क्या हो रहा है, कुछ समझ में उनको नहीं आ रहा है, परेशान है कि इतना सब कुछ, इतनी मेहनत करने के बाद भी, इतना एक्सरसाइज करने के बाद, जिम में टाइम बिताने के बाद, मेडिसिन खाने के बाद, इतना पैसा खर्च करने के बाद आखिर क्यों क्यों रुका हुआ है। जो लोग ठीक हो रहे हैं चलिए उनका तो कुछ नहीं है, लेकिन क्यों जो लोग ठीक हो रहे हैं, ये वीडियो मैं उनके लिए नहीं बना रहा हूँ। जो लोग ठीक नहीं हो रहे हैं, परेशान हैं, कश्मकश में हैं कि वो क्या करें, उन लोगों के लिए वीडियो है और बहुत ही ठोस कारण के साथ में। देखिए क्या होता है कि जुलाई, अगस्त, सितंबर में हवा के अंदर जो एयर जो होती है उसके अंदर ऑक्सीजन की मात्रा थोड़ी सी घट जाती है, ये मैंने स्टडीज़ में देखा है। और हमारी स्किन को हेल्दी रहने के लिए ऑक्सीजन की मात्रा भरपूर मात्रा में चाहिए होती है, ऑक्सीजन की मात्रा चाहिए होती है, ठीक है। तो अच्छा एक चीज़ और, जिन लोगों का ये ठीक नहीं हो रहा है, मतलब कि आ, किसी भी मौसम में ये ठीक नहीं होता, तो उन लोगों को भी आवश्यकता है ऑक्सीजन की चेहरे पर कि एक बार वो ऑक्सीजन का ट्रीटमेंट लें, देन फिर आगे कोई भी ट्रीटमेंट कंटिन्यू करें या फिर कोई भी डाइट वो कंटिन्यू करें। ऑक्सीजन का मतलब क्या है? ऑक्सीजन हर एक इंसान के लिए बहुत ज़रूरी होती है, हमें ज़िंदा रहने के लिए तो ज़रूरी होती ही है, लेकिन साथ में हमारी स्किन हेल्दी रहे उसके लिए भी बहुत अच्छी होती है। हमारी स्किन को अगर ऑक्सीजन ना मिले, प्रॉपर वे में अगर ऑक्सीजन ना मिले, तो हमारी स्किन ड्राई हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी, डल हो जाएगी, अपने साइकिल को वो कंप्लीट नहीं कर पाएगी, कोलेजन नहीं बनेगा, रिंकल्स आ जाएंगे, समय से पहले पहले त्वचा पर फाइन लाइंस आ जाएंगी, डल हो जाएगी त्वचा, काली हो जाएगी और चेहरा काला पड़ जाएगा, पिगमेंटेशन बढ़ जाएगी। एक तो वैसे ही हम लोग सफ़र कर रहे हैं पिगमेंटेशन से, दूसरा पिगमेंटेशन और बढ़ जाएगी। तो फिर क्या सॉल्यूशन है इस चीज़ के लिए? इस चीज़ के लिए दो सॉल्यूशन है।
तो मेरी भी, आ, मैंने पीछे एक वीडियो डाली थी, तो पीछे वीडियो में मेरे चेहरे पर यहाँ पर यहाँ पर कुछ हो रखा था, यहाँ पर पिगमेंटेशन हो रखा था मेरे चेहरे पर। तो उसका मैं बताऊंगा अगली वीडियो में कि उसका क्या कारण था और वो कैसे हुआ था और क्या वो मैंने जानबूझ के किया था केवल ये देखने के लिए कि पिगमेंटेशन वाले पेशेंट कैसा फील करते हैं या फिर वो कैसे ठीक होंगे, है ना। क्योंकि अभी तो आप मेरे चेहरे को देख रहे हैं, अभी तो ऐसा कुछ भी नहीं है चेहरे पर, है ना, बस ये तिल है यहाँ पर, तो और तो कुछ नहीं है। फिर पिछली वीडियो में क्यों था वो, है ना, आपने देखी होगी, मैं फ़ोटो लगा दूंगा यहाँ पर, तो आप देखना ध्यान से, मेरे है राइट साइड पर पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा इफेक्ट है वो। आ, उस समय पेशेंट भी क्लिनिक पर आए तो उन्होंने भी देखा कि यहाँ पर इफेक्ट है। जो पेशेंट क्लिनिक पर आए थे उन्होंने अगर ये वीडियो देख रहे होंगे तो अब देखेंगे कि चेहरे पर कुछ भी नहीं है, या फिर जब दोबारा वो आएंगे तो देखेंगे कि चेहरे पर कुछ भी नहीं है। क्या हुआ था वो अगली वीडियो में बताऊंगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि वो क्या हुआ था, कैसे हुआ था, क्यों हुआ था, क्या वो मैंने जानबूझ के किया था, वो कैसे ठीक हुआ, अपने आप गया कि मैंने कुछ किया, और कितना टाइम लगा उसको जाने में, ठीक है। तो ये बहुत ही वो इन्फॉर्मेटिव वीडियो रहने वाली, क्योंकि वो मैंने किया था अपने ऊपर एक्सपेरिमेंट कि आखिर लोगों का ठीक क्यों नहीं होता, ये खुद ही क्यों नहीं ठीक होता, ठीक। क्या करना चाहिए इसको जल्दी ठीक करने के लिए, क्योंकि मैं तो स्किन की बारीकियों को समझता हूँ बहुत अच्छे से, तो मैं उस चीज़ को अच्छे से हैंडल कर सकता हूँ कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो फिर मैंने क्या किया उस चीज़ के लिए, इसको ठीक करने के लिए मैं बताऊँगा आपको। तो क्या होता है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन क्या होता है? तो हमें इसमें मैं सर्च कर रहा था कि आखिर चेहरे पर ऑक्सीजन की मात्रा को अगर हम पूरा करते भी हैं तो फिर कैसा करते हैं। इंटरनली हम कर सकते हैं अंदर की तरफ से। फॉर एग्जांपल कि आप कहें कि मैं पूरी तरह से हेल्दी हूँ, मुझे तो कोई भी इशू नहीं है, दौड़ता हूँ, भागता हूँ, सब कुछ करता हूँ, सांस भी मेरा इतना नहीं फूलता, मेरे अंदर तो ऑक्सीजन की कमी नहीं होनी चाहिए। माना कि आपके अंदर ऑक्सीजन की कमी नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा भी तो हो सकता है कि प्रॉपर आपकी स्किन तक ऑक्सीजन ना पहुँच रही हो, जिसकी वजह से आपकी पिगमेंटेशन ठीक ना हो रही, क्योंकि बाकी सब काम तो कर चुके हैं आप, डाइट, मेडिसिन, यहाँ वहाँ जाके बहुत सारा पैसा खर्च, सब कुछ तो कर चुके हैं। तो हो सकता है कि यही रीज़न हो, क्योंकि मैंने ये चीज़ देखी है और जब मैंने ये चीज़ की है तो कई पेशेंट को बहुत अच्छे से परफेक्टली उनको आराम मिलना स्टार्ट हुआ है। फिर जो मेडिसिन उनको नहीं लग रही थी उनको बहुत अच्छे से मेडिसिन वो लगनी भी स्टार्ट हो गई है, या जो डाइट उनको नहीं इफेक्ट कर रही थी बहुत अच्छे से उनको डाइट भी इफेक्ट करना स्टार्ट कर दिया है। ज़रूरी है हमें शरीर को समझना आपके कि शरीर आखिर क्या चाह रहा है आपका, ठीक है। अब हाँ, अब बहुत से लोग अब इस चीज़ को ये रूल मत रूल मत बना लेना कि हाँ चलो ठीक है अब ऑक्सीजन ट्रीटमेंट से हम ठीक हो जाएंगे, है ना। साथ में और भी तो चीज़ें देखनी होती है ना, आपका पित्त तो भड़का नहीं है और शरीर के अंदर और भी कोई रोग तो नहीं चल रहा है। तो यहाँ पर मैं सिंपल अब मेन मुद्दे पर आता हूँ। हम बात कर रहे हैं ऑक्सीजन के फेशियल की। ऑक्सीजन फेशियल नाम का एक फेशियल होता है जो कि मैंने अभी रिसेंटली मैंने इसके बारे में सुना क्योंकि मैं ये चीज़ सर्च कर रहा था कि आखिर इस डैम्प वेदर में, यानी कि जो हल्की सी गर्मी और नमी वाला मौसम होता है, इसमें ऑक्सीजन का लेवल डाउन हो जाता है एयर के अंदर, जिससे कि हमारी स्किन को प्रॉपर एक्सटर्नल बाहर से ऑक्सीजन नहीं मिल पाती, जिससे हमारी स्किन डल हो जाती है और जिन लोगों की स्किन ऑलरेडी ख़राब है उनको और ज़्यादा परेशानी होती है। तो जिन लोगों का ठीक नहीं हो रहा है किसी भी चीज़ से, जिन लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, तो सबसे पहले वो एक बार या दो बार या तीन बार ऑक्सीजन फेशियल अपना ज़रूर कराएं। ऑक्सीजन फेशियल का मैंने अभी तक ये देखा है कि उसका अभी तक कोई भी साइड इफ़ेक्ट मेरे सामने नहीं आया है। कभी अगर आएगा तो मैं ज़रूर बताऊंगा, लेकिन अभी तक कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं मेरे सामने आया है। और बाकी जो फेशियल आप कराते हैं उससे तो ये सेफ़ है ही हमेशा के लिए। तो ऑक्सीजन फेशियल क्या है? ऑक्सीजन फेशियल एक ट्रीटमेंट है जो कि डिज़ाइन किया गया है आपकी स्किन को, डीप लेयर को आपकी न्यूट्रिश करने के लिए, है ना, नरिश करने के लिए उसको। इसका क्या मतलब हुआ? जैसे बाकी आप फेशियल कराते हैं तो वो आपकी डेड लेयर को उतार देते हैं, आपकी स्किन में अच्छा सर्कुलेशन हो जाता है, लेकिन साथ में जो ऑक्सीजन होती है, ये आपकी ऑक्सीजन के जो बहुत छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं वो आपकी स्किन को भेद कर आपकी त्वचा के डीप लेयर में जाते हैं, जिससे कि वहाँ पर ऑक्सीजन की पूर्ति होती है, आपकी साइकिल अच्छी चलती है। कई लोग कंप्लेन करते हैं कि हमारा तो पसीने नहीं आ रहा है चेहरे पर, हमें हमारी तो साइकिल ही कंप्लीट नहीं हो रही, हमारा तो कुछ भी नहीं हो रहा है चेहरे पर, एक परसेंट भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है, हमने क्रीम लगा लिए, डाइट ले ली, दवाइयाँ खा ली, नहीं फ़र्क पड़ रहा है। तो उनको ऑक्सीजन फेशियल ज़रूर करना चाहिए एक बार, एक बार नहीं कम से कम दो बार तीन बार चेहरे पर, ठीक है। तो ऑक्सीजन फेशियल क्या होता है कि आपकी स्किन को नरिश करने के लिए, आपकी स्किन को हेल्दी बनाने के लिए ये किया जाता है। इसके क्या क्या फ़ायदा होते हैं? आ, हमारी जो स्किन होती है उसको ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है उसको ज़िंदा रहने के लिए। अगर उसको ऑक्सीजन नहीं मिली तो वो डेड हो जाएगी, डेड हो जाती है। अब या तो बाहर से और अंदर का मैंने आपको समझा दिया, हो सकता है कि अंदर से ही आपको एक ऑक्सीजन नहीं मिल रही। अब मैं देखिए पूरी पूरी की पूरी केमिस्ट्री तो नहीं समझाऊंगा इसमें कि ऑक्सीजन कैसे डिलीवर होती है त्वचा को, वरना बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, शॉर्ट में करते हैं। तो ये आपकी स्किन की डीप लेयर को ऑक्सीजन की सप्लाई देता है ऑक्सीजन फेशियल। तो हम यहाँ पर दो काम करेंगे, दो काम, एक तो अंदर से भी आपकी इस ऑक्सीजन को जो केमिकल है उसको सही करेंगे, जो केमिकल बॉन्डिंग जो चलती है या फिर जो नॉर्मल फिजियोलॉजी जो चलती है उसको हम करेक्ट करेंगे यहाँ पर। तो या मैं आप दो मेडिसिन के आपको नाम बताऊंगा, नोट कर लेना, होम्योपैथी स्टोर से मिल जाएंगे, उनको जाके आप ले आना और वो आप खाइएगा, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिएगा कि प्रॉपर मेडि प्रॉपर एक डॉक्टर की गाइडेंस की आवश्यकता होती है। ये दो मेडिसिन आप ले सकते हैं, लेकिन इसके अलावा भी ये दो मेडिसिन पूरी तरह से सफिशिएंट नहीं होगी। इसके अलावा जो मेडिसिन होती हैं वो पेशेंट से बात करके उसकी तकलीफ़ों को समझ के फिर उसके हिसाब से दी जाती हैं, रिकमेंड की जाती हैं।
ठीक है। बाकी ये जो दो, ये जो दो मेडिसिन है बिल्कुल सेफ है, हंड्रेड परसेंट कोई भी इनको ले सकता है, ठीक है। तो वो आप स्टार्ट करें, उससे क्या होगा, उससे आपके शरीर के अंदर ऑक्सीजन का लेवल ऑटोमेटिकली बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। कोरोना के टाइम में हमने कई पेशेंट्स को ये दी थी जिनका ऑक्सीजन लेवल घटा हुआ था, उनको बहुत अच्छे से इस मेडिसिन ने रिस्पॉन्ड किया था। तो ऑक्सीजन का लेवल ऑटोमेटिकली बढ़ेगा। शरीर के अंदर अगर कोई भी ऑक्सीजन से रिलेटेड फिजियोलॉजी में अगर कोई समस्या है या फिर अगर कहीं पर भी किसी भी शरीर के अंग में ऑक्सीजन की प्रॉपर मात्रा में नहीं जा रही है वहाँ तक, चाहे वो दिमाग हो, चाहे किडनी हो, चाहे लीवर हो, चाहे, क्योंकि देखिए ब्लड ही ऑक्सीजन को लेके जाता है हर जगह पर। तो अगर ब्लड में ही ऑक्सीजन कम हो, मान लीजिए फेफड़ों में तो पूरी गई आपकी ऑक्सीजन, ब्लड में ही कम हो तब क्या है ना, ब्लड में ही ना मिल पा रही ऑक्सीजन पूरी तरह से तब क्या, मतलब जो फेफड़ा जो होता है और जो हीमोग्लोबिन जो होता है वो आपस में वो केमिकल बॉन्डिंग पूरी ना कर पाना हो तब क्या, आप तो कह दोगे मैं तो पूरी तरह हेल्दी हूँ। और फिर अगर वो केमिकल बॉन्डिंग पूरी कर भी पा रहे हैं तो क्या जो ऑक्सीजन त्वचा तक डिलीवर होना चाहिए, क्या वो डिलीवर हो पा रहा है क्या? इसकी जांच का कोई ऑप्शन नहीं है। अगर आप सोचोगे इसके लिए कोई जांच बता दीजिए तो वो कोई ऑप्शन नहीं है। आप दो महीने तीन महीने दवाई खाइए जो मैं बता रहा हूँ, बाकी दवाइयों के साथ में होगा, अंदर से भी होगा बाहर से भी होगा, ठीक है। तो आप ऑक्सीजन फेशियल के बारे में बता दिया तो कई लोग तो गूगल पे उसको निकाल लेंगे या फिर यूट्यूब पे देख लेंगे। तो ऑक्सीजन फेशियल के बारे में मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि ये सबसे पहले आपके कोलेजन को बूस्ट करता है। कोलेजन क्या है? कोलेजन एक प्रोटीन होता है आपकी त्वचा के अंदर जो कि आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करता है, स्किन में शाइन देता है, फाइन लाइन्स को गायब करता है, रिंकल्स नहीं पड़ने देता और आपको जवान रखता है चालीस की उम्र में भी, ठीक है। आपकी स्किन को डिटॉक्स कर देता है ऑक्सीजन फेशियल। अगर आपकी स्किन के अंदर कोई भी चीज़ है जो कि आपकी त्वचा को ब्लॉक किए हुए है उसको वो रिमूव कर देता है, ठीक है। स्किन डिटॉक्स होना मतलब आपकी स्किन पे इंस्टेंट शाइनिंग आना, इंस्टेंट आपके स्किन पे ग्लो आना। अगर आपकी त्वचा पर फेशियल लेने के बाद में, ऑक्सीजन फेशियल लेने के बाद में अगर इंस्टेंटली ग्लो आया है तो समझ लीजिए कि वो सक्सेसफुल रहा है। लेकिन हाँ, ध्यान रखिए कि धूप में नहीं जाना, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, ठीक। स्पीड अप सेल रिकवरी, जो आपकी जो सेल रिकवरी होती है ना, जो हमारी त्वचा की सेल्स है जो डैमेज हो चुकी है, उनकी रिकवरी को फास्ट करता है। क्योंकि पहली बात तो डिटॉक्स हुई है त्वचा, दूसरी बात कोलेजन को बूस्ट किया है तो ऑटोमेटिकली हमारी त्वचा की जो इम्यूनिटी है, जो उसकी रिकवरी रेट है, बढ़ जाएगा। कोई भी जख्म हुआ है, डिपेंड करता है कि आपके शरीर कितना हेल्दी है उसको ठीक करने के लिए, ठीक। तो इसी तरीके से अगर यहाँ पे कुछ आपके स्किन डैमेज है तो डिपेंड करता है कि आपकी त्वचा अंदर से कितनी हेल्दी है कि जो डैमेज लेयर को जल्दी से जल्दी ठीक कर सके। तो स्किन की रिकवरी को ये बढ़ा देता है, सेल रिकवरी को बढ़ा देता है। सेल रिकवरी हमारा कोलेजन से भी बढ़ती है, कोलेजन पाउडर लेने से, प्रोटीन पाउडर लेने से, जो कि हम आपको रिकमेंड करेंगे अक्टूबर के महीने में जाके, सितंबर में नहीं करेंगे, सितंबर में आपको ये नुकसान देगा, ठीक है। तो अक्टूबर एक महीना सही है, अक्टूबर से लेकर फरवरी मार्च तक महीना बहुत सही है उस चीज़ को लेने के लिए हम बताएंगे, रहना यहीं पे आप।
कोई पेनफुल इसका साइड इफेक्ट नहीं होता, बस धूप में मत जाना, ठीक है, फालतू की चीज़ें चेहरे पर मत लगाना, अच्छा खाना खाइए। मॉइस्चर योर स्किन, आपकी त्वचा के अंदर, आपकी त्वचा को हाइड्रेट रखता है। अगर आपकी त्वचा ड्राई है तो मॉइस्चर आपकी त्वचा में आना स्टार्ट हो जाएगा, स्किन के ब्लॉकेज आपकी हटेगी, आपकी बॉडी डिटॉक्स होगी, तो जाहिर सी बात है पसीने की वो तेल वाली ग्रंथियाँ खुलेंगी आपकी, तो ऑटोमेटिकली आपकी त्वचा नरिश रहेगी। जो कहते हैं ना स्किन खुरदरी सी हो गई है, ड्राई सी हो रही है, उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है ये। इसके अलावा ये आपकी एक्ने को भी हील करता है। जिन लोगों की एक्ने नहीं जाती हैं तो उन लोगों को भी करना चाहिए, उनकी एक्ने को हील करता है, ठीक है। किसी भी स्किन से अगर पीड़ित हैं तो उसकी रिकवरी फास्ट होती है, क्योंकि मैंने भी कारण बताया पीछे की फास्ट क्यों होती है, ठीक है। और treat uneven tone of skin, ये आपकी अनइवन टोन सब लोग जानते हैं कि चेहरे का कलर अलग है, हमारी बाकी त्वचा का कलर अलग है, तो उसको भी ये दूर करती है। तो इसके अनेक फ़ायदे हैं, लेकिन लेकिन ध्यान से, ठीक है, हर चीज़ में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। इसको आप लीजिए जाके, पहले एक कराने के बाद में वेट कीजिए कि आपको इससे क्या रिजल्ट मिलता है। और हाँ, धूप में मत जाइए, सनस्क्रीन मत लगाइएगा इसको कराने के बाद में, कोई भी क्रीम चेहरे पर मत लगाइएगा इसको कराने के बाद में, ठीक है। जब आप फेशियल कराएंगे तो जाहिर सी बात है कि थोड़ी सी त्वचा इससे कहीं ना कहीं हल्की फुल्की एक या दो प्रतिशत सेंसिटिव होती है, तो जब आप एक कराने के लिए जाएँ तो छाता लेके जाना ताकि धूप चेहरे पर ना पड़े, है ना। ये बहुत ज़रूरी है स्किन को बचाना, क्योंकि एक बार आपने करा तो लिया है, पैसे भी खर्च कर दिए, लेकिन फिर क्या, इसको कैसे बचाएं, कैसे प्रोटेक्ट करें, मुख्य चीज़ तो ये होती है ना। तो धूप में कम से कम निकलें, मतलब आप, आप वो डे चुनें करवाने के लिए ऑक्सीजन फेशियल जब आपको दो तीन दिन घर से बाहर ही ना जाना हो, छुट्टी का दिन हो आपकी, अच्छा खाना आप खा सकें और चेहरे पर कुछ मत लगाना। अब रही फेस वॉश की बात या साबुन की बात, तो देखिए इतना कुछ ज़रूरी नहीं होता है फेस वॉश या साबुन चेहरे चेहरे से मिट्टी ही तो हटानी है, बाकी क्या काम करना है, या फिर जो डेड लेयर होती है वो हटानी होती है, तो इतना आवश्यक थोड़ी ना होता है कि कोई स्पेशली फेस फेस वॉश आपको बताया जाए या साबुन रिकमेंड किया जाए। किसी से भी कर लीजिए जो आपको सूट करता है, है ना, कोई ऐसी आवश्यकता नहीं है उस चीज़ में। तो ये इन्फॉर्मेशन मुझे देनी थी आपको। तो जिन लोगों का पिगमेंटेशन किसी भी चीज़ से ठीक नहीं ठीक हो रहा है तो वो लोग ऑक्सीजन फेशियल करवा सकते हैं जाके। अगर आप ये पूछेंगे कि हमारे क्लिनिक पर ऑक्सीजन फेशियल की सुविधा उपलब्ध है क्या, नहीं है, वो फ़िलहाल तो नहीं है, आगे होगी तो हम आपको इन्फॉर्म करेंगे, ठीक है। अपने आसपास में जाइए, वहाँ पे देखिए ऑक्सीजन की ऑक्सीजन फेशियल की सुविधा उपलब्ध है कि नहीं है, आप वहाँ वहाँ पर जाके आप कीजिए, देन आप प्रॉपर वे में इसको कराइए, आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। और जो मान लीजिए अगर आपको डाइट इम्प्रूवमेंट नहीं दे रही है या फिर मेडिसिन इंप्रूवमेंट नहीं दे रही तो फिर उसके बाद में इंप्रूवमेंट आना स्टार्ट हो जाएगा। और ख़ास करके उन लोगों के लिए जो कहते हैं कि सब कुछ कर लिया लेकिन एक प्रतिशत भी आराम नहीं है। सब कुछ करने का मतलब कि इंटरनेट पे जितना भी सब कुछ बताते हैं, सब कुछ कर लिया लेकिन एक प्रतिशत आराम नहीं, तो उनके लिए भी बहुत अच्छी ये चीज़ है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट आप ज़रूर करें, क्योंकि हम कमेंट्स पढ़ते हैं आपके, आप जो भी कमेंट करते हैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं करते हैं लेकिन करते हैं, उनके कमेंट्स हम ज़रूर रीड करते हैं, ठीक है। इंस्टाग्राम पे प्लीज़ कमेंट आप मत किया कीजिए, वहाँ पे मैं रीड नहीं करता हूँ क्योंकि इंस्टाग्राम में ज़्यादा चलाता नहीं हूँ, तो वहाँ पे मत कीजिए। हाँ, अगर यूट्यूब चैनल के नाम से मैं इंस्टाग्राम कमेंट, इंस्टाग्राम अगर पेज बनाता हूँ तो मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म करूँगा। फ़िलहाल तो वो जो है वो इंस्टाग्राम वो पर्सनल है, तो वहाँ पे जाके इतना कमेंट या मत कीजिए, मैं उसको रीड नहीं करता हूँ क्योंकि इंस्टाग्राम में बहुत कमी से चलाता हूँ, मुझे समय नहीं मिलता वो चलाने का, ठीक है। तो अपने क्वेश्चन आप पूछिए और मैं रेगुलर रहूँगा अब यहाँ पे, आपके मैसेजेस का रिप्लाई भी अब रेगुलर किया करूँगा। तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग जल्दी स्वस्थ हो जाएं और जिनका पिगमेंटेशन नहीं जा रहा है, जो लोग बहुत परेशान हैं, ईश्वर करे कि उनका पिगमेंटेशन इससे ठीक हो जाए, उनको आगे आ जाने की आवश्यकता न पड़े। मेडिसिन के नाम रह गए दो। मेडिसिन का एक नाम है काली सल्फ, स्क्रीन पे मैं लिख दूंगा kali sulph six X, ferrum phos six X, ये दो मेडिसिन लेनी है। इसकी तीन तीन गोली दिन में चार बार चूसनी है, कभी भी चूस सकते हैं आप, खाने के पहले या खाने के बाद, कोई साइड इफेक्ट नहीं है इनका, ठीक है। काली सल्फ और फेरम फोस तीन तीन गोली दिन में चार बार आपने चूसनी है, कभी भी खाने के बाद या खाने के पहले। ये होम्योपैथी स्टोर से मिलेंगी, किसी भी कंपनी की आप ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि इसकी ही लेनी है, किसी भी कंपनी की आप लीजिए, ठीक है। और आप इसको स्टार्ट कीजिए। परमात्मा सभी का भला करे।